हाई दोस्त आज हमारे याँ पर बिजली भाग के कुछ करमचारी आए और बोले कि कि बिजली भील क्यों नहीं पैट कर रहे हैं तो उनको पोला गया कि लास्ट मैंने तो 4000 बिजली भील पता है आपने इस मैंने फिर से 4000 क्यों दे दिया गया तो जब बात किया गया तो बोले वो तो चार नहीं दस हजार आएगा आपको टेंशन लेने की जरुवत नहीं है बोले आप अपना कुछ भी करके बेचिए मैंने बोला स्कूल में ये लास्ट मैने का ये बिजली बिल है लास्ट मैने में बी यहां पर यहां साइन वगरे सब कुछ पैड किया हुआ है और इस मैने फिर से 4000 बिजली बिल आया है फिर से ये 4000 बिजली बिल है और आप देखिए कि इस केसेस में 4000 बिजली बिल और हकीकत सच्चा ही आपको बताओं तो आप भी दंग रह जाओगे हमारे मीटर में 600 रीडिंग है और इस बिजली बिल में 800 रीडिंग है 800 रीडिंग इसमें 800 रीडिंग अब 200 डिफरेंट मुझे एक्स्ट्रा बिजली बिल पेट करना है जबकि मैंने नहीं जलाया इसकूल में देखा जाया तो यह क्या दो बल पर जल रहा है पर यह थी फर्स्ट रीडिंग जब लिया गया था तो 50 रीडिंग हुई थी फिर उसके बाद में 100, 110, 245, 245, 245 और continue लागडाउन से लेके जबकि इसकूल में कोई नहीं था 245 पर मंथ रीडिंग आप सोची है इसकूल में 100 रुपई की इंकम नहीं 4,000 रुपई सिर्फ बिजली बिलपेट करना है मैं कहता हूँ हे सरकार, हे सिस्टम के मशिया मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप 4, 10,000 नहीं आप एक काम करिए सिधा ताला लगा लेजिए पुरा सिस्टम को बंद करके पुरा लागडाउन में पुरा सिस्टम को लेकर स्कूल को लेकर मेटर से लेकर आप कंप्लेन करके सिधा जैल में डाल दीजिए हमें क्यों? क्योंकि ऐसा भी रहे कर यहां क्या कर सकते हैं तोड़ना है तो पुरा तोड़िए पूरा तोड़िये, 4,000 बिजली मल मत दीजिये, 40,000 देदेजिये और कोई दूसरी, कोई और स्किम निकाल के आप अंदर करवा देजिये और तोड़िये आप, बहुत बुरी तरीके से तोड़िये मेरे जैसे व्यक्ति को आपको तोड़ना पड़ेगा जब यह कहीं से एक भगस्ति निकलेगा क्योंकि इतना अती मत करिए इतना अती मत करिए कि बहुत बुरा उसका भैनक रिजल्ट आए आज विचार रहे कर विचार खत्म हो गया आख रहे कर दिखना बंद हो गया और आवाज रहे कर बोलती बंद हो गया ऐसा system किस काम का तोड़ दीजिए कही ना कही तोड़िए आप तोड़िए सब तरप से तोड़िए हर प्रकार के business को सब कुछ बंद करके क्यों बंचालू बंचालू कर रहे हो आप पूरा तोड़ दीजिए इसकुल तो बरबाद होई गया सिस्टम बंद हो गया इस्टिटूड बंद हो गया हर प्रकार के business बंद हो गया आपको चिंता नहीं है किसी भी प्रकार की रियल में बता नहीं सकता नफरत इतनी कुट-कुट के भर रहे है आज की date में ये आप तयार कर रहे हो मेरे जैसे विक्ति को तयार कर रहे हो नेता, politician, राजनेता सभी मजबूर कर रहे हैं तयार कर रहे हैं कि आप मरिये, तूटिये चिंता करने की जरुवत नहीं है क्योंकि उनकी पीछे छुटने लायक अब कुछ नहीं बचा है सब तरब से बरबाद करी चार हजार विजले पील आज इस स्कुल में एक स्कुल में तीन हजार एक स्कुल में दो हजार क्या कर लोगे क्या कर लोगे अरे आड रेड़ी तो सब कुछ बंद कर चुका है एदि हाई किसी दम किसी नेता के अंदर में तो एक बार statement देखे देखना आप सिख्छा के उपर में सब के सब कमीने पन की हद कर दिया reading लिया नहीं एक भी दिर 245-245 की continue भेशते जा रहे और उसके बाद मैं बोली की कि बिजली क्यों नहीं पटा है एक साल से तो complain कर रहा हूं कि नाम सही डंग से चेंज कर लो नाम डंग से चेंज नहीं कर पा रहे आरमर education, welfare society को अमेर education, education लिखते नहीं आता है आरमर लिखते नहीं आ रहा है और कर्मचारी दादागिरी बता रहा है नफरत तो है आज की डेट में अती इतनी नहीं होनी चाहिए 200 यूनिट का डिफरेंट है और उपर से एक बल पर जलता है इसकुल के अंदर में 4000 बिजली बिल हर मैने कौन देगा यार मा भी चाहूंगा बट अती हो रही है हर गाव में यह चर्चाएगी कि बिजली धंग से नहीं आ रही है खेती में रभी का मोटर ने उठ पा रही है नधान के लिए धंग से बिजली आ रही है कितना समझाओगे बट कहीं न कहीं तकलीप तो है ये प्राल्ट एडिजेशन का खेल है कब तक ठीक है मनमानी है करो कोई भी सरकारा है कोई भी नेता पॉलिटीशन कोई भी कमपनी आम विक्ति को जैर दे के मार दो ने यार क्या करने की जरुवत है जैन जै भारत